अच्छा जी, ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आप सबसे कहा था कि एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है जो कि मुझे आज करनी पड़ रही है। <laughs> मैं ये ज़रूर कहूँगी कि मुझे अनाउंसमेंट करनी पड़ रही है बिकॉज़ बहुत ही मिक्स सी फीलिंग्स हैं। आप जिस जगह पे होते हैं, जिस जगह पे आप काम कर रहे होते हैं, और स्पेशली जब आपने इतना अरसा काम किया हो, इतने साल आपने काम किए हो, एक कनेक्शन होता है टीम के साथ, आप सबके साथ। आप सबको भी हम कहते हैं कि आप हमारी टीम हैं, आप Rising Pakistan की टीम है जिन्होंने Rising Pakistan को डे वन से देखना शुरू किया और आप सब ने इस शो को शो बनाया। तो अनाउंसमेंट आज की यही है कि आज Rising Pakistan में मेरा आज लाइव आखिरी शो है और <laughs> डेफिनेटली मेरी अपनी भी आ, पता नहीं कैसे इमोशन से या मैं कैसे इसको अनाउंस कर रही हूँ, मेरे लिए ख़ुद बहुत मुश्किल है। पूरी टीम इस वक्त जो देख रही है, यहाँ पर हमारा जितना भी क्रू है हमारे स्टूडियो में है, इसके अलावा इस कंट्रोल रूम है, हमारे प्रोड्यूसर्स, जितने भी हमारी टेक्निकल टीम है, और वो तमाम लोग इस वक्त जो मुझे देख रहे हैं, स्पेशली आप लोग, आप सबका बहुत शुक्रिया। आप सब ने मुझे इतना प्यार दिया और डेली इतने सारे मैसेजेस, और जिस दिन नहीं आते तो आप सब फ़ौरन से मैसेज करना शुरू कर देते हैं कि आज क्यों नहीं आए। अब बीमारी, हंसी, खुशी, गम, हर चीज़ में आ हम सब ने साथ गुजारा और एक दूसरे को सपोर्ट किया, आपने बहुत सपोर्ट किया। सो आप आज तो लाइव तो मेरा लास्ट शो है, लेकिन इसके अलावा आप पीटीवी की स्क्रीन पर आ, कुछ मेरे जो रिकॉर्डेड शोज़ हैं वो आप देखते रहेंगे आगे भी। सो स्क्रीन पर मैं नज़र आऊँगी, लेकिन डेफिनेटली इस तरह से लाइव आपसे बातचीत नहीं हो सकेगी। रिकॉर्डेड शोज़ आप आगे देखते रहेंगे कुछ टाइम तक, आ, लेकिन पीटीवी पर नहीं, किसी और स्क्रीन पर शायद आप मुझे बहुत जल्द देख रहे होंगे। <laughs> जाने की वजह ये है कि आप आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ते हैं, कभी आप चेंज की तरफ जा रहे होते हैं, मुश्किल ज़रूर होता है, लेकिन ये मुश्किल फ़ैसले बाज़ औक़ात आपको करने पड़ जाते हैं। लेकिन बहुत शुक्रिया तमाम लोगों का जिन्होंने मेरी ग्रोथ इस पीटीवी से स्टार्ट हुई, एक तरह से पीटीवी ने मुझे लॉन्च किया। और हमेशा मैं कहती हूँ कि पीटीवी एक दर्सगाह है और ये आप सब भी जानते होंगे। ये नहीं कि हम सिर्फ मैं यहाँ पे बैठ के कोई बात कर रही हूँ या मुझे यहाँ पे कोई अपॉर्चुनिटी मिली है तो मैं इस तरह से कोई बात कर रही हूँ, नहीं, आप तमाम लोग भी जितना कुछ सीखते आ रहे हैं, मैं ख़ुद बचपन से पीटीवी देखती आ रही हूँ और मैं जितना कुछ सीखती आ रही हूँ, तो ज़ाहिर सी बात है कि हम सबको पता है कि एक दर्सगाह है। जितनी भी मैनेजमेंट है, मैं उस सब का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी जिन्होंने सपोर्ट किया और इस तरह से आगे बढ़े। हंसी खुशी हमें जो है वो अलविदा भी करना चाहिए और दुआओं में मुझे ज़रूर याद रखिएगा कि अगला स्टेप मैं जो भी ले रही हूँ मेरे लिए, मेरे हक़ में बहुत बेहतर हो और आप सबकी सपोर्ट मुझे हमेशा चाहिए होगी। कनेक्टेड रहेंगे सोशल मीडिया के थ्रू, हम कनेक्टेड रहेंगे जैसे कि हम ऑलरेडी भी हैं। अच्छा जी, अब बढ़ते हैं हमारे गेस्ट सेगमेंट की जानिब और आपको लेकर चलते हैं पेशावर, और पेशावर में आपकी मुलाकात करवाएंगे Jamshed Ali Khan साहब से। Jamshed Ali Khan, जैसे मैंने बताया कि Rising Pakistan की जब बात होती है तो हम अक्सर कुछ होस्ट का नाम ले रहे होते हैं कि जनाब ये ये होस्ट हैं जो कि इससे पहले Rising Pakistan को होस्ट कर चुके हैं। Rising Pakistan का नाम उस वक्त मुख्तलिफ होता था, कभी रोशन पाकिस्तान, कभी ब्रेकफास्ट एट होम या और भी मुख्तलिफ नामों से ये प्रोग्राम चलता आ रहा है बहुत अरसे से। तो उसमें Jamshed Ali Khan का नाम भी है, उन्होंने भी इस प्रोग्राम को होस्ट किया है। इसके अलावा पीटीवी की स्पेशल ट्रांसमिशन उन्होंने की हैं, बहुत सारा और भी काम है, अभी प्राइवेट काम भी कर रहे हैं, पीटीवी के साथ इस वक्त भी काम कर रहे हैं। तो जाहिर सी बात है कि उनके पास बहुत सारी गॉसिप भी होगी, बहुत सारी बातें थी जो उनसे हमने करने की कोशिश की। एक लाइवली सी पर्सनैलिटी है, ज़बरदस्त नशिस्त है, तो आइए चल के देखते हैं।
जी, आज के Rising Pakistan में यहाँ पीटीवी पेशावर सेंटर में आपकी मुलाकात जिनसे करवानी है, उनका इस प्रोग्राम से बड़ा गहरा पुरानी यादों से भरा हुआ रिश्ता है।
बिल्कुल, बहुत ही गहरा ताल्लुक है। रिवील करें, बहुत सारे लोग शायद थोड़ा समझ जाएं, लेकिन अभी क्योंकि हमने उनका इंट्रोडक्शन उस तरह से करवाया नहीं है मना, लेकिन जब हम इंट्रोडक्शन करवाएंगे तो जितने लोग ये सुबह की जो नशरियात थी पीटीवी होम की, जो लोग देखते आए हैं वो फ़ौरन पहचान भी जाएंगे कि हम ये वही हैं।
रिवील करते <laughs> जी हाँ, बिल्कुल इस सेंटर से इनका बहुत गहरा ताल्लुक। पश्तो में इन्होंने बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़बरदस्त यूथ के प्रोग्राम से लेके करंट अफेयर्स के प्रोग्राम से लेके फैमिली शो से लेके हर तरह के प्रोग्राम इन्होंने किए पश्तो में भी। लेकिन उसके बाद उर्दू के जो हमारे मेन स्ट्रीम इलेक्शन ट्रांसमिशन, ईद की नशरियात और जैसे सबीन आपको कह रही थी जो सुबह की नशरियात जो मुस्तंसर हुसैन तारड़ साहब और कुर्रतुलैन अली ने शुरू की थी। लेकिन उसके बाद ये जो आ, मतलब हिस्सा है, सबने बहुत से एंकर्स ने इसमें अपना हिस्सा डाला। And I am so very honoured and pleased कि आज अपनी कुछ पुरानी यादों की पोटली खोलने के लिए Jamshed Ali Khan हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम तौसीक, अस्सलाम वालेकुम सबीन, एंड अस्सलाम वालेकुम our very valuable and respected viewers of PTV.
वालेकुम सलाम।
अच्छा ये बताएं जी, वो कुछ पुरानी यादें आज हमने आपसे सुननी है कि तारड़ साहब और कुर्रतुलैन, तारड़ साहब के फ़ौरन बाद आप जब उन्होंने छोड़ी सुबह की नशरियात तो ये सेहरा आपके सर गया और आपको सेलेक्ट किया गया, ऐसा ही है जी?
बिल्कुल इस तरह है, इस तरह तौसीक देखें, ज़िंदगी जो है ना ये चलती रहती है, ठीक है ना, ये जाने का नाम है, लोग आते हैं जाते हैं और एक सिलसिला शुरू रहता है। मुझे सबसे ज़्यादा जो खुशी है कि today I am sitting in mother institutions PTV जो है, बहुत सारे चैनल आए, आप देखें, उसके बाद ये टू थाउजेंड के बाद टू थाउजेंड वन के बाद पूरा कम्प्लेक्शन चेंज हो गया, सैटेलाइट और इधर उधर। इसकी एक अपनी वैल्यू है और ये बात मैं क्यों कहता हूँ, क्योंकि जितना काम मैंने पीटीवी से किया, right starting from almost 81 82 when I started program 84 85 में, उससे लेकर 2004-5 तक जब मैं पीटीवी के साथ रहा, वही लोग मेरे साथ बढ़ते गए और वही लोग हमारे, तो सबसे जो बड़ी पहचान मेरी बनी वो पीटीवी से बनी। And I am always very proud of it.
बेशक।
अभी कित, कितने अरसे के बाद आना हुआ यहाँ पे दोबारा?
इधर स्टूडियो में मैं last I left the studio 2004 और
हम्म। 2004 तो
अच्छा उन्नीस सौ उन्नीस सौ पचासी में आपने पहला प्रोग्राम किया था।
2022 में आया 2022। या मैंने पहला प्रोग्राम किया, मैंने पहला रेगुलर होस्टिंग का प्रोग्राम किया।
क्या या, क्या प्रोग्राम था वो कुछ याद है?
क्या मेरा अबासीन का प्रोग्राम था, it was a talk show.
अच्छा अबासीन।
और मैं उस बात का भी जवाब देता हूँ जो आपने तारड़ साहब का हवाला दिया, that is वेरी प्लेजेंट, उसका मैं हवाला देता हूँ।
हाँ।
बट इट वाज, वो हमारी एक नाजरी सरदार साहिबा थी, she was Panjpir की थी, सवाबी की, सो वो होस्ट करती थी प्रोग्राम को, बच्चों का प्रोग्राम, तो उसमें बच्चे हम आते थे। ये आज भी दो चार लोगों को मैंने देखा, ये सारे इधर थे, तो वो गुब्बारे उस ज़माने में और चीज़ें मीज़ें, तो हम ये सामने बैठे बैठे होते थे। एज ठीक ठाक थी उस वक्त, लेकिन उस वक्त वो कोई सोलह सतारह बीस साल की उम्र, वो इतनी कोई वो नहीं थी, तो एक मिक्स
उस ज़माने का सो उस ज़माने का सोलह सत्रह साल का बच, बच, लड़का जो है या लड़की जो बच्चे ही कंसिडर होते हैं।
एग्जैक्टली नहीं नहीं, हमें वास्कट पहनाते थे, मुझे याद है, मैं वाज नाइनटीन ईयर ओल्ड, वास्कट पहनाते थे, कभी वो गाए कभी वो, शौक था
आजकल के बच्चे बड़ी जल्दी मेच्योर हो जाते हैं।
कि थोड़ा सा मैच्योर लुक भी देना टीवी के लिए भी।
रोजाना। नेचुरली उसमें ज़रूरत हुआ करती थी, झंडे ले रहा हो, छोटे बच्चे नहीं कर सकते थे, बड़े
हाँ एग्जैक्टली।
अच्छा जी सुबह की नशरियात के लिए कैसे सेलेक्ट कैसे सेलेक्ट हुए?
डंडे उसी पे आता हूँ तारड़ साहब। देखिए वो इस तरह था कि आ, हम आए थे 89 89 में, यहाँ मोहम्मद अरबाब खान साहब जीएम थे। यहाँ जीएम के कमरे में जाना बहुत ख़तरनाक था, मुझे याद नहीं कितने बरसों बाद मैं जीएम के कमरे में गया। उसने मुझे बुलाया, कहते आ जाओ। कहते मेरा उस ज़माने में एक प्रोग्राम चलता था, एक नौजवान यूथ का प्रोग्राम था और एक था तो क्या गम है।
ठीक है।
हम पेशावर यूनिवर्सिटी में जाते थे, लोगों को उसकी कंट्रीब्यूशन के हवाले से करते थे और आखिर में हम कहते थे कि अगर ऐसे लोग हमारे पास मौजूद है तो क्या गम है। It was a title name.
वाह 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 very Nice हाँ।
तो मुझे कहते हैं कि यार सिल्वर वो है अपना पाकिस्तान टेलीविज़न की सिल्वर जुबली है 26 नवंबर 89 को, और इन्होंने मुझे कोई एक हफ्ता पहले बुलाया, तो कहते ज़रा बात करें।
ओके ओके
उस ज़माने में ये सेलुलर मेमुलर ये मोबाइल शोबाइल नहीं था, और लैंडलाइन टेलीफोन थी।
लैंडलाइन से।
जब टेलीफोन पकड़ा, हाँ जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, खैरियत है, अच्छा मैं गुफरान हूँ, अच्छा जी, अच्छा बात इम्तियाज़ साहब की बात कर रहा हूँ, डायरेक्टर प्रोग्राम्स उस ज़माने का।
गुफरान इम्तियाजी साहब। ओए ओके ओके ठीक।
तो मुझे कहते हैं कि मैं गुफरान गुफरान हूँ और बेटे आपने आना है। तो मैंने कहा जी बिल्कुल ठीक है, आप आओ। तो हमने आपको एक थोड़ा सा ओपनिंग में आपसे सिल्वर जुबली की टेलीविज़न के 25 साल पूरे, तो ओपनिंग हमने थोड़ा सा आपने करवाना है, बिकॉज आपकी लुक जो है दैट इज़ वेरी फ्रेश.
These were his words.
उस वक्त कितनी उम्र थी आपकी?
I was, I think it was 22 बाईस बाईस तेईस साल ये मेरी उम्र थी।
बाईस तेईस साल? अच्छा ओके।
अच्छा।
और वाकई वो थोड़ा सा बड़ा प्लेजेंट नज़र आता था।
उस वक्त आपके आपके जो हुस्न के चर्चे और वो फिर मैडम नूर जहाँ से आपकी मुलाकात वो मुझे वाकई याद है उस पर अभी मैं आऊँगा थोड़ी देर में हाँ।
उस, उस, उसी
उस वक्त Jamshed Ali Khan का जो ग्लैमर था वो मतलब मैडम नूर जहाँ भी उस पर कमेंट कर चुकी है।
हाय हाय हाय
अच्छा जी हाँ उस पर बाद में आते हैं।
एग्जैक्टली तो मैं बात की तो खैर मैं चला गया उधर।
सिल्वर जुबली पे पहुँच गए आप।
सिल्वर जुबली पे अब मैं आपके जो पाकिस्तान टेलीविज़न जो है जिधर इस्लामाबाद पे अब मैं रिसेप्शन पे गया।
इस्लामाबाद सेंटर।
अच्छा वो नाम खैर मैं चला गया लेने के लिए एक बंदा आया हुआ था। तो मैं जब अंदर गया तो रिसेप्शन पे मुझसे पहले अब तारिक अज़ीज़ खड़े
ओके।
अच्छा।
रिसेप्शन के ऊपर।
हम्म।
तो वो रिसेप्शनिस्ट उसको कहता है कि अच्छा जी आपने किसके पास जाना है? तो ये उसको ऐसे देखता है ना। तो कहते हैं कि किसी का दे दे अथर का दे दे अख्तर का दे दे। मतलब किसी का और मुझे अजीब लग रहा तो मैं उसको तारिक अज़ीज़ के ऊपर बिकॉज़ मैं बचपन से जब से मतलब मैं अर्ली सेवेंटीज़ की बात कर रहा हूँ कि जब हमारे घर में खुद टीवी नहीं था और हम पड़ोस पड़ोस में हम जाते थे ना तो मैं नीलाम घर ज़रूर देखता था।
अथर वकार अज़ीज़ अख्तर वकार अज़ीज़ कितने पुराने हैं आप? अच्छा ठीक है ठीक ओह यस
अच्छा।
वो मेरी सबकॉन्शियस में थी वो चीज़। वो मैं डेफिनेट बस वो
और तारिक अज़ीज़ एग्जैक्टली.
वो तो मेरे ख्याल में सबकी यादें
और तारिक साहब की शख्सियत का एक वो जो एक एक हाला था उनके एक एक ऑरा था एक सहर था।
शहर जो शहर है लास्ट तक मतलब अभी मैं बताऊंगा वो eighty when he was eighty five तक पहुंचे थे बट वो ग्रेस उसका कम नहीं हो रहा था एक सैर थी।
ओ यस
अब मैं उसमें
बिल्कुल।
ओ यस ओ यस
बाद में बात करता हूँ।
अच्छा फिर?
पहला डर उधर से लगा मैंने कहा अल्लाह खैर। अच्छा खैर अंदर मुझे किसी और कमरे में ले गए दस पंद्रह मिनट में बैठ गया तो फिर मेरे पास वो आए आगा ज़ुल्फ़िकार खान साहब।
हम्म।
वो मुझे कहते आप ज़रा आ जाए। मैंने कहा ठीक है। अब जैसे मैं वहाँ एक हॉल है जब आप अंदर जाते लेफ़्ट साइड को एक हॉल है। जैसे मैं इस्लामाबाद सेंटर में अंदर ऐसे देखा ना अब कतार में आपकी बड़ी हमशीरा कुर्रतुलैन एनी साहिबा अब वो बैठी है मैं तो देखता था टीवी पे। उसके साथ राहत काजमी साहब बैठे हैं उसके साथ आ, अपना डॉक्टर माहताब उस ज़माने में बड़ी मशहूर महताब राशदी
ओए। मेहताब राशदी। जी।
हम्म
माहताब चन्ना ठीक है माहताब चन्ना उस ज़माने की वो बैठी हुई है।
हाँ मेहताब चन्ना होती थी
उसके साथ सलमा बेग बैठी हुई है उसके साथ मुस्तंसर तारड़ साहब बैठे हुए हैं इधर गफरान इम्तियाजी साहब बैठे हुए हैं।
ओह। कंवल नसीर भी होंगी मेरे ख्याल अगर हाँ।
मैं आ रहा हूँ उसी पे आ रहा हूँ कंवल नसीर साहब साहिबा बैठी हुई है।
ओए होए होए।
अब ये पूरा है। मुझे कहते हैं कि आप इधर एनी के साथ कुर्रतुलैन एनी इधर आप बैठ जाएं। और जमशेद फरशोरी साहब अल्लाह he was our producer he was our producer Jamshed Farshori.
वो भी हमारे बड़े ज़बरदस्त मेरे उस्ताद मुझे टीवी में लाने वाले बिल्कुल जमशेद साहब।
अच्छा वो जब भी मेरे सामने आते थे मुझे जमशेद स्क्वायर बोलते थे जमशेद स्क्वायर। <laughs> अच्छा अब मैं उसके साथ बैठ गया सख्त सहमा हुआ।
अच्छा अब आप दो मिनट वैसे सबीन सोचें कि एक 22-23 साल का नौजवान और इतने बड़े नामों के साथ उसको सेलेक्ट कर लिया गया कि आपने live transmission marathon transmission silver jubilee की करनी है। तो वाकई
और उन लोगों को जब से मैं मैंने होश संभाला था उन्हीं को मैं टीवी पे देखता आया हूँ देखता यार इनके साथ बैठा हूँ।
हार्ट बीट
कैसे ओवरकम कैसे किया फिर उस?
अब आप देखें ना वो मुझे कहते हैं गुफरान इम्तियाज़ साहब उनको कहते हैं कि जी ये जमशेद है he is he is coming from Peshawar and he will open this transmission with Annie खोल के उसने कहा।
okay सो ट्रांसमिशन ओपन आपने करनी थी।
कहते हैं कि he has been selected इसलिए कहते हैं हमने बोला है कि इनसे हमने करवानी है because any भी उस वक्त she was quite young बड़ी ज़बरदस्त वो नया नया करियर शुरू था।
Of course उन्होंने भी नया नया career शुरू किया था।
इसके ऊपर तारिक अजीज़ साहब ने डायरेक्ट कहा कि गुफरान ये तुम क्या कह रहे हो? <laughs> यार बिल्कुल इसी तरह। ओ यार वो स्टार्ट मैंने किया था 26 नवंबर चौंसठ को तो मुझे स्टार्ट करने करने दे।
हाँ कहने तो अभी।
तो इसके ऊपर गुफरान इम्तियाज़ साहब ने उसको कहा कि तारिक अजीज़ साहब लोग क्या कहेंगे कि टीवी में 25 साल में कोई फ़र्क नहीं है। <laughs> ये मैं इन्वर्टेड कामा में बता रहा हूँ कहते कोई फ़र्क नहीं है।
वाह वाह वाह। क्या बात।
कहते बच्चे let start from there तुम उनको फॉलो करो।
ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल अच्छा जी हमारे शो के बारे में बताएँ ना जमशेद साहब के ये जब आपने सुबह की नशरियात होस्टिंग की वो सिलेक्शन कैसे हुई और वो एक्सपीरियंस का आप पेशावर से पूरे हफ्ते के लिए जाया करते थे इस्लामाबाद।
सेवन टू जी जी। जी। वो इस तरह था कि जी मैं जब इसी एटी नाइन की बात है कि मैं जब कॉरिडोर से निकला जब मैं बाहर निकला रहा था तो एनी मोहतरमा वो मुझे मिली मुझे कहते जमशेद बात सुने मैंने कहा ऐसे मुझे हाथ से पकड़ा। आ जाओ रोलिंग ऐसी स्टेयर्स थी मुझे याद है मुझे ऊपर लेके गए। एक बंदा बैठा हुआ था कहते जैदी साहब मैं लेके आया हूँ। कहते ले आ जा आ जा इधर खालिद महमूद जैदी साहब।
खालिद महमूद जैदी साहब बिल्कुल।
उस ज़माने में।
पाकिस्तान के अंदर ये जो मॉर्निंग शोज़ और जो सुबह की नशरियात उसको स्टार्ट करने वाले और क्या जीनियस आदमी आज भी आ, मतलब हमारे जो पीटीवी के वो लोग जिनको हम दरसगाह का दर्जा देते हैं उसमें खालिद महमूद जैदी साहब अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे।
He is the pioneer ji he is the pioneer ओ हो हो। अब वो बैठे हुए हैं ठीक है बैठे हुए हैं। बैठो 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 बैठो। चाय पिएँगे नहीं? मैंने कहा कि पिलाओ। हम बैठ गए। कहते बात सुनो तुम पेशावर से आ सकोगे? ये मैं आपको ट्रांसमिशन हमने जो शुरू किया तारड़ साहब का मैंने कहा जी क्या देखते हैं। उस वक्त उस इस ट्रांसमिशन का नाम था आज। पहला नाम था आज आज
आज मैं वही नाम याद कर आज।
हम्म
ये नाम था।
हाँ हाँ हाँ
तो मैंने कहा जी बिल्कुल ठीक है बस कहते मैं बात कर लूँगा आप आया करें ठीक है ना?
ठीक।
तो आखिर में कहते पैसे ज़्यादा तो नहीं मांगो। <laughs> मैंने कहा पैसे को छोड़ो मैं टीवी का शौक है टीवी पे ले आओ पैसों पे क्या करते हैं? खैर वो बात हुई सिलसिला तो मैं उसमें मैंने शुरू किया मुझे याद है इट वॉज़ नवंबर दिसंबर से सख्त सर्दी थी। तो यहाँ से जहाज़ चलता था उस ज़माने में।
हाँ इस्लामाबाद और पेशावर की फ़्लाइट होती थी।
Peshawar no Peshawar Swat and then Peshawar Swat and Islamabad.
अच्छा।
अच्छा।
यहाँ से पंद्रह minute Swat P I A six three two three two flight थी।
हम्म।
पी ए फोकर चलता
हम्म।
ये Jamshed Ali Khan मतलब क्या बादाम कितने खाते रहो?
था।
<laughs> सब कुछ याद है एग्जैक्टली।
फ़्लाइट नंबर भी याद है ज़ुबानी।
सुने अब यहाँ से एक एक हफ्ता होता था टर्न होता था ना एक एक हफ्ता एक मैं करता था।
हाँ, एक हफ्ता कुर्रतुलैन करती थी एक हफ्ता।
हम्म।
एंड आप जिस तरह आपने कहा he was the second male host और एंकर पूरे
हम्म।
हाँ।
पाकिस्तान में हिस्ट्री में है वो रिप्लेस्ड मुस्तनसर हुसैन तारड़।
हम्म। अच्छा उस टाइम पे क्या मकसद क्या होता था इस प्रोग्राम का? फॉर्मेट क्या होता था? क्या क्या नई चीज़ें आप लोग लाने की कोशिश करते थे एज अ होस्ट?
मैं बताता हूँ मैं बताता हूँ। ये पेशावर स्वात और इस्लामाबाद इस्लामाबाद स्वात इसी तरह वो फ़्लाइट चलती थी सुबह वाले में जाते थे रात वाले में लेकिन एक हफ्ता मैं वहाँ के पी उसमें फ्रंटियर उसमें ठहरता था।
इस्लामाबाद। ठीक है।
हम्म।
सभी ने क्वेश्चन किया मकसद क्या था? It was a solo एक एंकर का ये ट्रांसमिशन था।
हम्म।
न गेस्ट है न क्या है न क्या है। सिंपल सोलो वो प्रोग्राम हम सोलो शुरू करते थे। उसके बाद ये मुख्तलिफ़ स्टेशन से मुख्तलिफ़ किस्म की छोटी छोटी डॉक्यूमेंट्रीज आती थी छोटी छोटी चीज़ें आती थी।
मुझे याद है वो ड्रामा भी मिरातुल उरूस बड़ा मशहूर हुआ था।
हम्म।
उसी ट्रांसमिशन में चलता था उसकी किस्तें चलती थी।
हाँ एग्जैक्टली. यानी मॉर्निंग ट्रांसमिशन के लिए स्पेशल ड्रामा बनाया बनते थे।
बनाया जाता था।
बिल्कुल।
हम्म।
हाँ।
वो बनते थे सारा मुझे अच्छी तरह याद है। अच्छा उस ज़माने में ये इतना टेक्नोलॉजी इतनी तो नहीं थी।
हम्म
हम ये बैठे होते थे मेरे साथ थोड़ा सा एक दो फुट छोड़ के न्यूज़ कास्टर की सीट थी क्योंकि
हाँ।
हम्म।
हमारे उसमें खबरें और आपको पता है टाइम क्या था?
उसी में खबरें बीच में चलती थी।
It was seven o'clock
क्या?
हाँ जी।
सात
तो आज भी यही है।
हमारा हमारा साढ़े सात है।
साढ़े सात अब आप सोचें
हाँ सात आधा घंटा और पहले।
आ, आधा घंटा आगे हो गया बस।
दिसंबर में सात बजे आप सोचे
हाँ।
हाँ।
और जब आपको कहे कि आपने पाँच बजे पहुँचना है पाँच बजे पहुँचने अजानों के
हाँ।
हम्म।
मुझे अच्छी तरह याद है इस्लामाबाद में अजाने अजानें होती थी।
हमें भी याद है। हमें भी याद रहेगा।
हमें भी यही होता है हमारे साथ।
हम नहीं भूलेंगे।
अजानें होती थी और हम स्टेशन में और ये पूरा।
मुझे लगता है कभी हम भी ऐसे बैठ के ना कुछ टाइम के बाद किस्से सुनाया करेंगे।
हाँ लेकिन सबीन उनको देखो उनको फ़्लाइट नंबर भी याद है उनको ये भी याद है कि कमरे में कौन कौन कहाँ कहाँ बैठा हुआ था
हाँ।
ये
उनको ये भी याद है कि फिर मेरी मुलाकात किससे हुई थी ये तुम्हें तो मैं नहीं याद होऊँगा जब तुम इस उम्र में पहुंचोगी।
बिल्कुल।
जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, सब कुछ याद होगा।
अच्छा ये ज, ज, जिस फ़्लाइट पे आई हो तुम पेशावर उसका नंबर याद है?
हाँ, देख ले देख लेना आप।
नहीं अभी तो नहीं याद।
मैं तो गाड़ी पे आई हूँ। अब तो अब तो गाड़ी चलती है आराम से।
अब जब आप वो ये बात कर रहे हैं कि जब आप 25 साल बाद आएँगी उस वक्त जवाब
हम्म।
जी तब।
देना कि फ़्लाइट याद है।
अच्छा जमशेद भाई ये बताएँ कि जी जी जी।
ये बात मैं कंप्लीट थोड़ा करूँ न्यूज़ कास्टर की मैं करूँ।
हाँ हाँ अच्छा न्यूज़ कास्टर वाली।
अब्दुस अब्दुलसलाम साहब हमारे बड़े ज़बरदस्त
हम्म
अरे क्या बात।
हम्म हम्म।
न्यूज़ कास्टर खालिद हमीद साहब अब्दुलसलाम साहब ये मापारा
ठीक है।
इशरत फातिमा।
इशरत फातिमा मापारा सफदर साहिबा और उससे आगे वो हमारी जो अंग्रेज़ी वाली जो थी इंग्लिश वाली
हाँ। वाह वाह वाह। शाइस्ता जैद।
हम्म।
शाइस्ता जैद साहिबा।
हाँ।
बड़े बड़े नाम।
मैं सारे अब यूँ बैठे होते थे ना ये मैं
हम्म हम्म।
ठीक।
आपको थोड़ा सा आपको एक एक, एक, एक लाइट सी बात बता रहा हूँ वो वीडियो अपोलॉजी सबसे वो वे तो मुझे जैदी साहब कह रहे थे कि जमशेद साहब जैसे कार्टून ख़त्म होना तो आपने कहना है कि जी आइए अब खबरें सुनते हैं।
हाँ हाँ। बताएँ बताएँ बताएँ। हम्म। ठीक है।
ठीक अब उस पठान थे उर्दू इतनी कमांड में थी नहीं।
हाँ।
अब मुझे क्या पता है कि उस जब न्यूज़ का मैं अनाउंसमेंट कर तो उसने अब्दुलसलाम को कट किया हुआ है ना। अब स्क्रीन पे अब्दुलसलाम है मैं कहता हूँ कि जी इस वक्त आप कार्टून मुलाहिज़ा फरमा रहे <laughs> उसके बाद आप
हाँ ठीक है। आह!
खैर अब्दुल सलाम साहब की मेहरबानी थी मुझे तो कुछ नहीं कहा लेकिन जैदी साहब को बड़ी सुनाई। कहते इसकी मैं दोबारा इसको सब के और आपको पता है वो बड़े सेहतमंद थे और स्कूटर पे आते थे बड़े सेहतमंद थे
ये मेरे साथ ड्यूटी ना लगे। वो सलाम साहब का बड़ा जनाब हाँ। जी
अच्छा।
वो बड़े वेल
बहुत से
हम्म।
मैनर्ड और बड़े और दबदबा।
और बड़ा रोब दबदबा और क्या
हम्म।
तो कहते ये आ, कहते इस खान को समझा <laughs> मैं कार्टून अगले दिन जब मुलाकात कहते नहीं नहीं बस ठीक है यार गुस्सा चढ़ा था।
आवाज़ और क्या उर्दू और क्या तलफ़्फ़ुज़।
लेकिन तो ये छोटी छोटी चीज़ें हुआ करती थी।
हाँ।
इंटरेस्टिंग वाक अच्छा लाइव के अंदर ये वाकयात होते हैं।
हाँ हाँ यस जी।
आप ब्रेक लेना चाह रही हैं?
बिल्कुल जी, मैं चाह रही हूँ कि हम एक ब्रेक लें छोटा सा। हमारे साथ Jamshed Ali Khan साहब मौजूद हैं। इतनी सारी बातें, इतनी सारी, दिल नहीं कर रहा ब्रेक लेने का, लेकिन छोटा सा ब्रेक लेते हैं, वापस आएंगे।
वो पेंटिंग्स की बात भी इनसे करेंगे जो पेंटिंग्स आया करती थी और
एग्जैक्टली। हम्म,
बिल्कुल।
कार्टून लगा करता था
हाय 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 हाय।
ख़त आया करते थे, सब जानेंगे इस ब्रेक के बाद।
खत आया करते थे।
रहिए हमारे साथ Rising Pakistan.
Jamshed Ali Khan हमारे साथ मौजूद हैं और इनका भी बहुत तवील सफ़र पाकिस्तान टेलीविज़न के साथ। अब ये वो नस्ल है, वो जनरेशन है एंकर्स की, होस्ट की, जो इसको अपना सेकंड होम समझते हैं।
Forty forty two years yes yes आज तक।
42 इयर्स हो गए, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो
ज़बरदस्त।
इधर म्यान में तो आता रहा हूँ ना, इस तरह तो नहीं कि सिलसिला कटा है।
हाँ एग्जैक्टली। अच्छा जी, ये जो शो जब आप किया करते थे,
आपने खूबसूरत बात की, मैं उस पर बात करता हूँ। उस ज़माने में खतूत, आजकल तो ईमेल और ये मोबाइल और ये
हाँ हाँ हाँ
हम्म
मुसीबत खान आ गया है ना, हमारे सारे रिलेशंस ख़त्म हो गए। ये आप यकीन करें, इतने खतूत आते थे, इतने खतूत। कोई हमारी शक्लें बनाता था, कोई पेंटिंग करता था, कोई क्या करता था। तो हम शाम से जब रिहर्सल करते थे ना, ऐसे तो नहीं बैठते थे, रिहर्सल करते थे शाम को, तो पूरा खतूत को हम ऑनलाइन करते थे, ये ख़त, ये ख़त, ये ख़त। वो जैदी साहब कहते कि यार ये पा, पूरे पाकिस्तान से कि यार तमाम सूबों का इसमें वो हो, खतूत डिस्ट्रिक्ट हो, बच्चे का नाम
हाँ, नुमाइंदगी हो हर इलाके की।
हम्म।
पूरा हो, ये पूरी चीज़ चलती थी
अरे वाह।
ओके,
उसके उस वक्त, यानी एक एक चीज़। और ये खूबसूरत खूबसूरत ये बच्चे हमें भिजवाते थे और वो
हाँ
पेंटिंग्स और
हम उसके ऊपर
तो देखिए, हम्म जी,
वाकई सभी बोरियों की बोरियां आया करती थी।
बोरियां
हाँ,
हम्म, ये रवायत आज भी बरकरार है, ये भी हम बताते चले Jamshed Ali Khan साहब को अभी भी Rising Pakistan अगर देखें, सिर्फ देखें एक मोड ऑफ
बोरियां बिल्कुल। देखिए
टेक्नोलॉजी आ गई, अब हमारे व्हाट्सएप पे आती हैं पेंटिंग्स।
कम्युनिकेशन चेंज हो गया है। हाँ
देखिए सभी, मैं एक आपको छोटी सी बात है, चूँकि हमारे यंगस्टर ये प्रोग्राम देखते हैं, मैं उनके लिए एक बात करता हूँ।
जी।
देखिए आप जिधर भी जाए ना, मैंने पहले कहा this is your mother institutions, आपका जो पीटीवी है इसका माँ का रोल है। ये जितने बच्चे निकले हैं ना,
हम्म
हम्म,
ये तो सीख ज़्यादा समझता है, ये सब इधर ही से निकले हुए हैं।
हाँ, नो डाउट।
जी, हम्म हम्म
मुझे मेरे असातिज़ा ने कहा है कि जो बंदा रेडियो से निकला हो, जो बंदा टीवी से निकला हो, ठीक है ना, वो मार नहीं खाता कि जी।
हम्म
लेकिन ये है, मैं 25 मिनट का प्रोग्राम अबासीन का टॉक शो करता था उस ज़माने में, यहाँ रिहर्सल रूम में हमारे तीन तीन दिन रिहर्सल हुआ करते थे फॉर रिकॉर्डेड प्रोग्राम
हम्म
पच्चीस मिनट का।
25 मिनट का फॉर रिकॉर्डेड प्रोग्राम आलमजेब आमिर अल्लाह ताला मेरा was my teacher who brought me to Pakistan Television.
अच्छा। हम्म।
उस तीन दिन के रिहर्सल के बाद हम जाते थे और रिकॉर्ड करते थे हमारे कपड़ों का। आप क्या पहनेंगे, आपका आउटफिट क्या होगा, आप क्या लगेंगे, आपके जूते क्या, ये सारा डिस्कस होता था।
हम्म।
फिर मैंने क्या कहना है, it was all scripted scripted उससे ना आप यूँ जाने ना आपने यूँ जाना है।
सही। हम्म।
सो जो ट्रेनिंग इन्होंने जो दी है ना, वो ट्रेनिंग आज तक मौजूद है, वो मौजूद, और उसको फॉलो करना चाहिए।
ट्रू।
अगर बाज़ लोग आगे कहे कि नहीं जी इस दौड़ में पीटीवी जो है पीछे रह गया और हम आगे गए, ऐसा कुछ भी नहीं है।
हम्म।
देखिए जो आपका जो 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 असल जो जो एक मकसद होता है ना कि आपने एक बिल्डिंग की जो बुनियादें होती है ना, वो मजबूत बनानी होती है।
बुनियाद है। हाँ हाँ।
अभी एरियल में तो बड़े आते हैं, मैं अभी अब, अब मुझे एक दे दे ऐसा ट्रैक मार्क को रिकॉर्ड कर दे तो अपनी
हम्म।
हाँ।
आवाज़ में क्या, क्योंकि सब कुछ डिजिटल हो गया है,
एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
बिल्कुल।
लेकिन वो चीज़ जाती नहीं है। मतलब
हम्म।
हम्म हम्म।
इन इदारों की कभी भी ख़त्म नहीं, वो अपने उस लेगेसी के साथ जाते हैं।
एग्जैक्टली।
तारिक अजीज़ साहब की मैं एक बात मैं कह रहा था, मैं उसको बताना चाहता हूँ।
ज़रूर ज़रूर।
जी।
तारिक अजीज़ साहब सर के साथ फिर मेरी दोस्ती हो गई।
अच्छा।
84 में उसकी शादी थी और यहाँ डॉक्टर हाजरा से, she was Pakhtun, नाइन्टी फोर में, सॉरी नाइन्टी फोर में, नाइन्टी फोर में तो हम उधर गए थे, तो बड़े सेलेक्टेड लोग आए थे।
हाँ। ninety four में। नाइन्टी
उस वक्त उसने बड़ा खूबसूरत शेर, मुझे शेर याद नहीं पर उसका मफहूम मुझे याद है कि आज तक हम कभी फंसे नहीं लेकिन आखिर फंसे फंस गए, ये उसको शेर बोला।
पास गया।
मैंने आपको कहा ना, मेरी एक इंस्पिरेशन थी उस तारिक अजीज़ साहब और उसकी लेगेसी के साथ, होस्टिंग, और वो भी होस्टिंग इनामात वाली।
हम्म। वाह।
और मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ इसी पीटीवी पेशावर और उसकी मैनेजमेंट का कि उन्होंने मुझे ये मौका दिया। We स्टार्टेड यहाँ से, नाम वही था अबासीन, it was the replica of Nilam Ghar,
बिल्कुल बिल्कुल। अवासीन। हाँ
हम्म।
और वही हमारे स्पॉन्सर, और मैंने शुरू किया, स्टार्टेड इन 93 और 2000 तक मैंने इनके साथ वो चलाया और
पश्तो में था।
ज़बरदस्त।
एग्जैक्टली
हम्म।
तमाम प्रोड्यूसर ने उसको प्रोड्यूस किया।
हम्म।
एग्जैक्टली
आजकल जो प्रोग्राम मैनेजर है Nisar Khalil, he was the
हाँ।
हम्म।
producer, Aurangzeb Afridi साहब जो जीएम है, he was the producer and rest of them, Farrukh Siyar and Naseem Jan and इधर आ जाओ तो आलमजेब आमिर, फिर उधर जाओ तो सब क्या वाटर कूलर क्या
वाटर कूलर भी देते थे आप? वाटर कूलर देते थे आप?
वॉशिंग मशीन।
ऐसी ऐसी चीज़ें देते थे। और लोग इसी स्टूडियो में रिकॉर्डिंग की, निश्तर हॉल में रिकॉर्डिंग की,
हाँ जी।
अच्छा।
वो अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन आठ नौ साल तक चलता रहा मुसलसल। और दूसरा जब मैं बाहर चला गया दोबारा I started that programme, तो मैंने बारह तेरह में शुरू किया प्राइवेट चैनल के लिए, और उसके बाद वो प्रोग्राम आज तक चल रहा है। परसों मैंने उसकी रिकॉर्डिंग की है, ठीक है।
एग्जैक्टली
अब सिंपल उसमें बात क्या है कि मैं तारिक अजीज़ साहब की वो लेगेसी नहीं थी, उसकी जो एक डायनामिक्स थी, उसकी जो शख्सियत थी, उसका जो जो आवाज़ थी।
हम्म। हम्म।
वाह।
मुझे अगर कोई कहे आप नकल करते हैं, I am proud of this, yes मैं नकल करता हूँ।
हम्म।
यार मैं नकल किसी बंदे का करता हूँ जिसका एक पूरा इंटरनेशनल स्टेचर है, एक ही बंदा था ना, तो मैंने कहा कम से कम उसका वो जो है ना वो शान थोड़ा सा उसका बरकरार रहे, लोग देखे जमशेद को याद ना करे, तारिक अजीज़ को याद करे, उसको दुआएं दे।
वाह वाह वाह। क्या बात है, क्या बात है। वाह वाह वाह। क्या बात है, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। अच्छा जी, प्रोग्राम का वक्त हो रहा है ख़त्म, लेकिन उससे पहले वो मुझे फिर आपको पता है वो फिर मुझे माफ़ी नहीं मिलेगी नाजरीन से कि वो जो मैडम नूर जहाँ वाला वाकया वो आपने ज़रूर सुनाना है।
नूरजहान मुझे याद है। तो ये जो मॉर्निंग का सेशन हुआ ना पूरा चार चार घंटे हमने किया रात को ख़त्म हुआ सो एलेवन ओ क्लॉक हम होटल में आए सारे।
ये अब 1989 की बात
ये ट्वेंटी सिक्स नवंबर 1989 उसकी मैं बात कर रहा हूँ।
1989 ठीक ठीक है।
तो हम होटल में आए सारे होटल में। तो ऐसे मैं खड़ा था साइड पे उस वक्त मैं बड़ा था। आपको पता है शर्मीला सो इतने बड़े लोग थे और ये सारे।
बाईस तेईस साल।
तो खैर एक दूसरे से मिले थे उधर से नूरजहान इंटरव्यू सफ़ेद साड़ी उसने पहनी थी।
वाह वाह।
वो आपको पता है उसका तो क्या
और मैडम क्या साड़ी
कितना ऑरा था एग्जैक्टली हम्म
क्या ग्रेस था मैडम नूरजहान साहिबा का क्या ग्रेस था क्या आवाज़ थी। वो टक बड़ी बड़े लोग जो होते हैं ना बड़े लोग खुसूसन म्यूज़िक इंडस्ट्री में यकीन करें इनके साथ उठना बैठना मुलाकात हॉस्पिटलिटी आप इनके घरों से सीखे।
हम्म हम्म
वाह।
हम्म
हमारे ख्याल मोहम्मद साहब के घर में आप जाएँ आपको पता लगेगा कि मैं किसके घर आया हूँ।
ओ यस यस यस।
ठीक है ना?
अच्छा मैडम एंटर हुई जी।
तो मैडम इंटरव्यू तो मैं उधर से देख रहा था ना तो साथ में इस सामने नाहिद अख्तर खड़ी थी बिल्कुल सामने।
अच्छा ठीक है।
तो ये ऐसे आ रही थी इसके साथ एक और बंदा था तो आ रही थी तो ये बातें कर रही थी ना बातों बातें ऐसे देखा। हैं आप वो नहीं उस सुबह जो नशरियात कर रहे थे?
अच्छा ओके।
यार वो ऐसे बहुत खूबसूरत लग रहे थे।
अच्छा ओके।
ओपनली कि माशाअल्लाह तुम किधर के हो? मैंने कहा जी मैं पेशावर से मैं एक दो कदम आए वो भी आई। तो मैंने कहा जी मैं तो पेशावर से हूँ। कहते हैं जी माशाअल्लाह बड़ा ज़बरदस्त। मैंने कहते पूरा प्रोग्राम आपका सुबह देखा। मैं सवेरे उठती हूँ।
अच्छा। हाँ।
तो कहते मैंने पूरा प्रोग्राम आपका देखा।
अच्छा उन्होंने आपके जो खूबसूरती क्या कहा?
अरे वाह हम्म
बहुत खूबसूरत लग रहे।
कहते बड़े खूबसूरत स्क्रीन पे लग रहे थे।
ये आपको पता है मै, मैडम नूर जहाँ के हुस्न के मयार पे पूरा उतरना कोई छोटी बात नहीं है।
मैडम नूरजहान के बिस्के मुश्किल दो मैं बंदे बताता हूँ उसके गवाह दो बंदे गवाह बताता हूँ।
आपने फटाफट लिखवा लेना था उनसे। हाँ।
वन जो फौत हुई है नाजिया हसन वो भी खड़ी थी।
हम्म
हाँ आय हाय
उसने कहा जी हाँ जी हाँ जी हाँ मैंने जी इसका प्रोग्राम देखा।
अरे अरे हम्म
और साथ में हमारे इस्माइल शाहिद खड़े थे।
हम्म
हाँ।
इस्माइल शाहिद मेरे रूममेट थे। तो वो भी साथ में मेरे खड़े थे तो वो इस बात का गवाह है।
जी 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 जी।
एक हमारे इधर के अल्लाह रिकॉर्ड के ऊपर।
नहीं नहीं आप गवाहियाँ ना भी डालें हमें पता है आप बहुत हैंडसम अभी भी हैं लेकिन उस वक्त तो बिल्कुल हेड टर्नर थे ये।
इनके इनके बारे में बताएं ज़रा क्योंकि अब
वो तो सीख वही का वही है।
क्या?
<laughs> वही का वही है।
कितना कितना फर्क आया है
मैंने तो सीख के साथ भी प्रोग्राम
बड़ा हमने काम किया।
एग्जैक्टली हाँ हाँ
अब नहीं कि कब किया है लेकिन वो वही का वही है। लेकिन मैं बड़े मैंने कहा रेडियो पाकिस्तान में इतने हमारे देखे अवार्ड शोज हमने इकट्ठे किए
हमने रेडियो पाकिस्तान के बड़े शोज इकट्ठे किए हैं और अवार्ड शोज।
हम्म
तेईस मार्च के शोज किए इलेक्शन ट्रांसमिशन इकट्ठे किए।
हम्म
हमारे मैं लोक विरसा का प्रोग्राम करता था मुझे प्रोड्यूसर का नाम भूल रहे अब पारा में वो रिकॉर्डिंग करते थे। अब वो भी रिटायर हो गए लोक विरसा के प्रोड्यूसर थे।
अच्छा नसीम साहब?
सर्वर सर्वर समथिंग इस तरह था।
अच्छा नहीं, मेरे जहन में नहीं आया। ओके ओके।
एनी how वो भी इस्लामाबाद का था उसके साथ तो मैंने मैं जब उससे मैडम नूरजहान साहब से बात कर रहा था ना यकीन करे कि उस वक्त वो भी ठीक ठाक उसकी उम्र थी लेकिन उसका जो लिबास मैंने देखा
हम्म हम्म
वाह।
उसका जो मेकअप जो आउटफिट जो स्टाइल जो बातें ओ
एग्जैक्टली हम्म
ग्रेस है।
हो क्या ग्रेस थी उस खातून में।
हम्म
और जब वो मैं जब सब कुछ हो ऐसे निकल गई ना यकीन कर मैं बड़ी देर तक उसको मैं देखता रहा।
वाह।
हालांकि बड़े बड़े लोग खड़े थे बड़े बड़े नाम खड़े थे।
अच्छा आपको सबीन एक अंदाज़ा हो रहा है जमशेद भाई की बातें सुन के कि जब ये शो करते होंगे तो किस कदर मज़ेदार अंदाज में है जी?
एग्जैक्टली, कहानियाँ और एक एक चीज़ याद।
कहानियाँ।
मेरे ख्याल में आपको तो स्क्रिप्ट देखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती
फ़्लाइट नंबर
मैं मुझे ज़बानी ये सारी देखिए
होगी।
अच्छा याददाश्त का क्या चक्कर है?
अल्हम्दुलिल्लाह जी ये ना ये इस तरह है मैंने आपको मैंने कहा था ना बचपन से है देखिए वही जो स्टार्ट में अगर कोई स्क्रिप्ट मिला है जो
याददाश्त इतनी ज़बरदस्त। आपको लोगों के सब कुछ याद होता
हम्म।
मैंने पढ़ा या स्टार्ट में अगर किसी ने दो दो चार साल उसके बाद ज़िंदगी में मैंने फिर कभी स्क्रिप्ट नहीं पढ़ा।
हम्म।
बस मैं सुनता हूँ प्रोड्यूसर या मैं खुद या मैं कहता हूँ कि यार मैंने क्या प्रोग्राम करना है।
हम्म। हम्म।
आप यकीन करें परसों भी मैंने बड़ा ह्यूज डेढ़ घंटे का शो रिकॉर्ड किया है। कोई स्क्रिप्ट नहीं होती है न कोई लफ्ज़ होता है बस मुझे नहीं पता है बस ऑटोमेटिकली ये चीज़ें आती हैं ऑटोमेटिकली।
ज़बरदस्त। हम्म।
अच्छा बचपन कहाँ कहाँ आपका गुजरा? और बचपन के इसी तरह बातूनी थे और गप्पे और
मैं सवाल मैं बिल्कुल ओ ये बहुत ज़्यादा
तो वो वो पूछने की बात है।
वाकयात।
बहुत ज़्यादा।
अच्छा।
लोग हमेशा कहते हैं यार हमें मौका दो हमें मौका दो बहुत ज़्यादा। मैं गवर्नमेंट हाई स्कूल सवाबी से पढ़ा मेरे वालिद टीचर थे उस ज़माने में उस उस्ताद थे सोलह सत्रह सौ रुपये उसकी तनख्वाह थी। और फिर मैं पेशावर आया इस्लामिया कॉलेज पे मैं आपको पता है अल्मा मीटर बहुत बड़े तारीख़ी जगह है मेरठ पे आया इस्लामिया कॉलेज में पढ़ा।
ओ यस ओ
सौ रुपये मुझे वालिद देता था उस पूरे महीने के लिए चचा के घर में रहता था ठीक है ना।
अच्छा पूरे महीना सौ रुपए में गुजारना।
सौ सौ रुपये पूरा महीना। उस ज़माने में इधर पेशावर में बड़े उम्र के लोगों में पता है डबल डेकर चलते थे दस पैसे उसका टिकट होता था लेकिन जो स्टूडेंट ऊपर जाता था ना तो
हम्म।
हाँ।
टिकट चेकर जो था ना वो डर के मारे ऊपर नहीं आता था। तो फ्री में जाते थे फ्री में आते थे।
अच्छा।
पचास पैसे का कप था पचास पैसे का और साथ में पेस्ट्री भी मिलती थी।
हम्म।
ये रिक्रिएशन सेंटर इस्लामिया कॉलेज में मैं एटीज़ की बात आपको कह रहा हूँ एटीज़ की।
वाह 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 वाह।
हम्म।
उसके बाद मैंने फिर मौका मुझे मिला।
सादा ज़िंदगी थी खूबसूरत ज़िंदगी थी।
मैं कहता हूँ अगर पेशावर तो सीख भाई उस वक्त आप देखते हैं ना सबसे मॉडर्न तरीन शहर ये था।
हम्म।
हम्म।
ये क्या लिबास है? उस वक्त के लिबास उस वक्त के तस्वीरें आप निकाले ये पीटीवी से निकाले सबसे मॉडर्न तरीन शहर था। माशा और सफ़ाई वो बिश्तियाँ होती है जब आप उसको नहीं जानते हम बेश्ती बोलते हैं यहाँ पानी जो उसके ऊपर यूँ यूँ से छिड़काव
हम्म।
जी जी
करते थे।
हम्म।
माशकी बोलते हैं उसको।
वो मशकी हम उसको बेश्ती बोलते हैं या मशकी बोलते हैं पश्तो में।
हाँ हाँ बिल्कुल माशकी भी बोलते हैं हाँ।
आप यकीन ये सारे मेट्रोपॉलिटन में पूरे शहर में सुबह सवेरे ये होते थे।
हम्म।
पेशावर की गलियाँ पेशावर की आपको पता है खुराक कुजीन जो होती है आपकी
हाँ।
हम्म।
आप वो देखे आप जाएँ वो पाए देखे आप जाएँ वो कबाब देखे वो तिक्के देखे वो चीज़ें
काबुली पुलाव देखे हैं।
सज्जी।
वो एक सज्जियाँ आज तक पूरी दुनिया में जो मुझे लेकिन साफ़ सुथरा पेशावर।
<laughs>
और दूसरे की बात है आप ये लोग कहते हैं ना जी कि आज जो है इस ज़माने में कि ये जी ये तो वो है अपना जो लड़के लड़कियाँ जो इकट्ठे पढ़ते हैं उसका नाम
को एजुकेशन।
को एजुकेशन।
दे कोई एजुकेशन है या ये वो हमारे ज़माने में कोई एजुकेशन थी।
हम्म।
मेरे ज़माने में मैं जब इधर इंजीनियरिंग में पढ़ रहा था यूईटी में University of Engineering and Technology में बाई the way मैं उसका ग्रेजुएट हूँ ठीक है ना? वो लेकिन अब एटी सेवन की बात है <laughs> मैं क्या करूँ? अपना फ़ील्ड छोड़ के हम इधर आ गए मेरे दोस्त थे सारे डायरेक्टर्स और वो जी एम से तो वो मुझे कहे जमशेद तुम कहाँ लग गए यार? आपको पता है मैं मुझे चेक कितना मिलता था?
हम्म।
कितना?
पीटीवी का कितना मिलता पता है?
कितना?
पच्चीस रुपये का।
तो उस ज़माने में पच्चीस रुपए तो
सब्र करे एक सौ दस रुपये रिहर्सल के पैसे आते थे पच्चीस रुपये मेरे ख्याल में रिहर्सल के थे और एक सौ दस रुपये जो थे ना वो चेक पच्चीस मिनट का मिलता था।
हाँ। ओए होए होए।
और वो ज़मानों तक था। फिर मुझे याद आया साढ़े सात सौ हो गया हम बड़े खुश हो गए यार।
अरे वाह!
साढ़े सात सौ रुपये चेक हो गया।
अच्छा आजकल कुछ पता नहीं क्या पैसे शायद बरकत नहीं रही लाइफस्टाइल में बरकत नहीं रही है ना?
बरकत नहीं रही बरकत नहीं रही सर। उसका बड़ी तौसीक भाई बहुत स्टेट वजह पता है अपने हमारा सबसे बड़ा मसला क्या है जी? अब मैंने कहा ना मैं स्कूल के उस्ताद का बेटा हूँ। I am proud of this लोग छुपाते हैं।
हम्म।
भाई क्यों छुपाते हो? आप मुझे बताओ मैं ड्राइवर का बेटा हूँ यस मैं तरकान का बेटा हूँ।
हम्म।
बोले ना जो लोग आपको जानते हैं उसको उनको तो पता है।
हम्म।
हम्म।
हाँ।
तो अगर मैं कहूँ कि मेरा वालिद सीनियर इंग्लिश टीचर है वज़ीर मोहम्मद खान नाम है सवाबी में पढ़ाते थे तमाम उसके अभी commissioner D Cs D I Gs I Gs उसके स्टूडेंट है वो मेरी रिस्पेक्ट करते हैं मेरे फादर की वजह से।
हाँ। हाँ।
हम्म।
हमने ये लेगेसी छोड़ी हुई है।
हम्म।
पेरेंट्स का हमने बिल्कुल छोड़ा हुआ है। मैं मान के कहता हूँ आपके वालिदैन ज़िंदा है आप उनके पास नहीं जाते आपके असातिज़ा ज़िंदा है आप उनके पास नहीं जाते।
हम्म।
हम्म।
अभी मैं प्राइवेट चैनल में काम करता हूँ मैंने सब असातिज़ा को एक बाई एक बुलाया उधर।
हाँ उनको ट्रिब्यूट दिया।
तमाम प्रोड्यूसर को सबको बुलाया उनको ट्रिब्यूट दिया।
एग्जैक्टली
मेरा मकसद ये ना ये जो आप कह रहे हैं कि क्यों बरकत ख़त्म हुई इसलिए ख़त्म हुई कि हमने वालिदैन को छोड़ा हमने असातिज़ा को छोड़ा और जो हमारा जो असल ट्रेडिशन है जो हमारी एक डाइवर्स जो सकाफत है वो हमने छोड़ दिया है।
हम्म। हम्म।
मैं अब बात लंबी हो रही है अब पेशावर में जाए ना लोग कहते हैं फलानी जगह मैंने ये मॉन्यूमेंट देखा फलानी जगह मैंने आपको मैं इस स्टेशन से निकाल के लेफ़्ट साइड पे जाता हूँ इस्लामिया कॉलेज के सामने हरीचंद एक मॉन्यूमेंट है।
हम्म।
ठीक है।
वो ज़रा आप थोड़ा सा देखें डेढ़ सौ साल का।
हाँ।
आप चारसदा में जाएँ आप अपना कला बालाहिसार में जाएँ आप मस्जिद महमद खान में जाएँ यहाँ कदम कदम के ऊपर आपको सौ साल दो सौ साल डेढ़ सौ साल एडवर्ड्स कॉलेज लोग इधर देते नहीं हैं बाहर को <laughs> देख के वहाँ पहुँचते नहीं है एवरीथिंग गड़बड़।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली हाँ। एग्जैक्टली जमशेद भाई बहुत लुत्फ़ आया हमेशा की तरह। और जैसा कि मैं बताइए मैं कह रहा था कि हम ने टारगेट किया हुआ था कि Jamshed Ali Khan से आपको Rising Pakistan में ज़रूर मिलवाना है जब भी हम पेशावर जाएँगे।
हम्म।
ऑल द बेस्ट इसी तरह full of energy full of positivity हँसते मुस्कुराते रहें।
तो उसी के अंदर मैं आपका बहुत ममनून मशकूर हूँ। Thank you very much it is really an honour for me आपने बुलाया। बड़ी मेहरबानी। Sabeen thank you very much बड़ी मेहरबानी। पाकिस्तान टेलीविज़न का शुक्रिया मेरे असातिज़ा का शुक्रिया मेरे प्रोड्यूसर्स का शुक्रिया जिन्होंने जमशेद से Jamshed Ali Khan बनाया।
वाह बहुत खूब। Thank you very much हम अब आपसे इजाज़त चाहेंगे।
क्या बात।
Jamshed Ali Khan की बातें आपको कैसी लगी? कुछ आपकी यादें भी ताज़ा हुई होंगी उस ज़माने की सुबह की नशरियात की जब इसका नाम आज हुआ करता अब इसका नाम Rising Pakistan होता है।
एग्जैक्टली आज हुआ करता था।
अगर आपकी कोई ऐसी याद है तो आप हमें ज़रूर व्हाट्सएप पे बताइएगा। व्हाट्सएप नंबर आपके पास है। ज़िंदगी रही तो मैं और सबीन फिर आपसे मिलेंगे। खुदा हाफिज़।
खुदा हाफिज़।